आज के वीडियो में हम बात करेंगे एंजियोप्लास्टी क्या होता है, हर्ट में छला कैसे डाला जाता है, एंजियोग्राफिय और एंजियोप्लास्टी में क्या अंतर होता है, एंजियोग्राफिय कब की जाती है, एंजियोप्लास्टी करने में कितने रुपए लगते हैं, कितना खर्चा आता है सरल वासा में बताना चाओं हमारे हर्ट को भी काम करने के लिए blood supply चाहिए जिससे nutrition प्राप्त कर सके अब हमारे हर्ट को blood supply coronary arteries करते हैं यदि इन coronary arteries में कोई blockage आ जाजाए या रुकाउट हो जाए जो ये arteries हैं यदि ये पिचक जाएं, जैसे पानी का पाए पिचक जाता है, आगे पानी जा नहीं पाए, वैसे ही आगे blood supply नहीं पहुंच पारी है हमारे heart को, उस वज़े से heart attack आ सकता है या आ जाता है, ऐसी condition में हमें treatment के तोर पर angioplasty की जाती है, और इसकी जांच के लिए angiography की जाती है जो artery है, उसकी angioplasty एक ऐसी surgical प्रिक्रिया है, जो आम तोर पर heart की धमनियों को खोलने के लिए, या ब्लोकेज को खोलने के लिए किया जाता है, heart में रक्त अच्छे से परवा नहीं हो रहा है, या किसी तरह का ब्लोकेज है, तो ऐसी condition में angioplasty surgery की जाती है, छोटी सी धातु का एक tube होती है, या एक छला होता है, जिसको जहां से blockage है, उस blockage की जगेर रख दिया जाता है, जिससे आगे की blood supply हो सके, ये procedure मातर 30 मिनिट से लेके एक गंटे के अंदर complete हो जाता है, और लगबग मरीज को एक दिन में छुट्टे भी मिल जाती है, होस्पिटल से, अब angiopl क्लाश्टी कब की जाती है, तो angiography के माधियम से क्या किया जाता है, कि हमारे हाथ या पैर की जो नस होती है, उसके माधियम से एक camera डाला जाता है, और heart में जाके देखा जाता है, कि blockage कहा है, रुकाउट कहा है, आगे की blood supply, या कितना blockage है, 60% से जादा तो blockage नहीं है, एक से अधी जगे पर ये पिछकी हुई तो नहीं है, यदि ऐसी condition जादा है, तो heart attack आ सकता है, उस condition में angioplasty की जाती है, next point आता है कि angioplasty कैसे की जाती है, heart में छला कैसे डाला जाता है, angioplasty करने से पहले मरीज के कुछ परिक्षन यानि कुछ जांच किया जाता है, जिसमें blood test किया जाता है, anesthesia की जांच की जाती है, सरजरी से पहले कुछ दमया दी जाती है, angioplasty करने से पहले लैब में मरीज के सरीर के हाथ या और पैर की जो दमनी होती है, या जांग की नस होती है, या हाथ की जो नस होती है, उसकी साहिता से एक catheter डाला जाता है, और उस catheter के माध हुई जाती है हार्ट को, नसों को तो वो डाली जाती है, जिससे कैमरा अच्छे से देख सके विशेश कैमरे के उपयोग से रदे के अंदर के बागो की जांच की जाती है और पता लगाया जाता है कि ब्लोकेज कहां है या दवनी कहां से सिकडी हुई है जहाँ पर रुकाउट होती है वहाँ पर एक बलून केथेटर रखा जाता है ताकि फैटिक जो चीजे हैं जो प्लक बन चुका है फैट का एथरोस्कोलरेसिस बन चुका है उसको क्या किया जाता है कम किया जाता है यानि पिचका-पिचका के क्या किया जाता है उस plug को कम किया जाता है इसके बाद में cardiologist जो doctor है गुबारे के माद्यम से वहाँ एक stand यानि छला डाला जाता है यानि वहाँ रख दिया जाता है और जैसे ही उस गुबारे को fly जाता है तो छला भी फैल जाता है उसके बाद में heart को blood supply अच्छे से मिलना start हो जाती है ये angioplasty मरीज की इस्तिती पे निर्वर करता है कई बार heart में जैसे ही दर्द होता है patient emergency में hospital आता है तो पहले angiography की जाती है जिससे देखा जाता है कि heart में blockage है तो उसी time में angioplasty कर दी जाती है वो emergency है यदि छोटा मोटा है तो laser angioplasty कर दी जाती है भारत में angioplasty करने के लिए एक से डेड़ लाग रुपे का खर्चा आ जाता है छोटा hospital होता है थोड़ा कम खर्चा आता है high five hospital होता है तो दो से तीन लाग का खर्चा आ जाता है और depend करता है कि आपके कितने चल्ले डले हैं क्योंकि एक से अधिक ब्लोके जाता है तो ज़्यादा चल्ले डलते हैं तो ज़्यादा cost हो जाता है तो इसी पर depend करता है तो आप angioplasty कराओगे उसके बाद डोक्टर आपको बता देगा तो आपतकालिन इस्तिती में मरीज को कुछ समय के लिए जादा उस्पिटल में रखा जा सकता है कि उसको हर्ट अटेक दुबारा आने के चांद जादा होता है इसलिए दो तीन या हफ्ते बर तक एडमिट कर दिया जाता है जब हर्ट में पैन की कंडिशन से उस्पिटल आता है या ऐसी कोई ब्लेडिंग हो रही है जिस साइट पे आपको इंजियोग्राफी की गई थी तो आपको तुरूंत ऑस्पिटल जाके डोक्टर से मिलना चाहिए और आपको एक्साइज यानि वायाम करना जरूरी है हलका फुलका बहुत हैवी एक्साइज नहीं करना आपको हलका फुलका रेगुलर एक्साइज करना है जिसे हर्ट अटेक आने की चांस कम हो जाते हैं मैं हूँ मिश्टर शाम और ऐसे ही मेडिकल नौलेज से रिलेटेड वीडियो में बनाता रहता हूँ तो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सबस्ट्राइब जरू करें थैंक्यू सो मच